द्रोपदी मुर्मू आदिवाशी समदाय से संबन्द रखने वाली और उडिशा राज में पैदा हुई द्रोपदी मुर्मू को हाली में भारती जन्ता पार्टी के दोरा महारत के अगले राश्पती के पद के उम्मीदवार के तौर पर चैन किया गया है इंटरनेट पर आजकल सभी लोग द्रोपदी मुर्मू के बारे में जानना चाहते हैं चलिए बिना देर किया शुरू करते हैं द्रोपदी मुर्मू का जीवन पर चैन लेकिन शुरू करने से पहले अभी आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें प्लीज आएए द्रोपदी मुर्मू का जीवन पर चैन संग्छिप्त रूट से पूरा नाम द्रोपदी मुर्मू पिता जी का नाम बिरांची नारायन टुडू बेशा राजनितिक पार्टी भारती जनता पार्टी पती श्याम चरण मुर्मू जनतिती 20 जून 1958 आयू द्रोपदी मुर्मू का प्रारंभिक जीवन हाल ही में NDA के द्वारा द्रोपदी मुर्मू को भारत के राश्पती के उम्मीदवार के तौर पर पर प्रस्तुत कि किया गया है। द्रोपदी मुर्मू का जन साल 1958 में एक आदिवाशी परिवार में भारत देश के उडिशा राज्जी के मयूर्भंज इलाके में 20 जून को हुआ था। इस प्रकार से ये एक आदिवाशी समदाय से तालुक रखने वाली महिला है। और इंडिये के द्वारा इन्हें भारत के अगले राश्पती के उम्मीदवार के तौर पर प्रस्तुत किया गया है। तौर पदी मुर्मू की सिक्षा जब ये थोड़ी बड़ी हुई तब इनके माता पिता ने इनका दाखिला इनके इलाके के ही एक विद्याले में करवा दिया। जहां पर इन्होंने अपनी प्रारंबिक सिक्षा पूरी की इसके पश्चाद इसनातक की सिक्षा पूरी की इन्होंने इसनातक की सिक्षा पूरी की इसनातक की सिक्षा पूरी करने के पश्चाद इन्होंने रामादेवी महिला कॉलेज में दाखिला पूरी इसनातक की सिक् उनियर असिस्टेंट के तोर पर इन्हें पहली नौकरी प्राप्त हुई। इन्होंने ये नौकरी साल 1989 से लेकर के साल 1983 तक पूरी की। इसके बाद इन्होंने साल 1994 में रायरंग पूर में मौजूद अरबिंदो इंट्रिगल एजुकेशन सेंटर में टीचर के तोर पर काम कर 1997 में चुनी गई थी ये जिला पारशट। साल 1997 का वह समय था जब उडिशा के रायरंग पूर जिले से पहली बार इन्हें जिला पारशट चुना गया। साथ ही ये रायरंग पूर की उपाध्यच भी बनी। इसके अलावा इन्हें साल 2002 से लेकर के साल 2009 तक मयूर्भन जिल भाजपा का अध्यच बनने का मौखा भी मिला। साल 2004 में ये रायरंग पूर विधान सभा से विधायक बनने में भी काम्याव गूई। और आंगे बढ़ते बढ़ते साल 2015 में इन्हें जहारकन जैसे आदिवाशी बहुल राज जी के राज पाल के पत को समालने का भी मौका द्रोपधी मुर्मु का परिवार। इनके पिता जी का नाम बिरांची नारायेंट टूडू है और द्रोपधीमुर मुर्मु संताल आदिवाशी फेमिली से संबंध रखती है है। झारकंड राज बनने के पश्चार पांस साल का कारकाल पूरा करने वारी द्रोपधीमुर राज पाल हैं इनके पती का नाम श्याम चरण मुर्मू है द्रोपदी मुर्मू का राजनितिक जीवन उडिशा गवर्मेंट में राज्य मंत्री स्वतंद्र प्रभार के तौर पर द्रोपदी मुर्मू को साल 2000 से लेकर के साल 2004 तक ट्रांस्पोर्ट और वानिजिक समालने का मौका मिला इन्होंने साल 2002 से लेकर के साल 2004 तक उडिशा गवर्मेंट के राज्य मंत्री के तौर पर पशुपालन और मत्सपालन डिपार्ट्मेंट को भी समाला साल 2002 से लेकर के साल 2009 तक यह भारती जन्ता पार्टी के अनसूची जाती के मोर्चा के राष्टी कारकारने के मेंबर में भी रही भारती जन्ता पार्टी के साथ ही साथ भारती जन्ता पार्टी के प्रदिश अध्यच के पद को इन्होंने साल 2006 से लेकर के साल 2009 तक समाला के मेंबर के पद पर ये साल 2013 से लेकर के साल 2015 तक रहीं जहार खंड के राज्यपाल के पद को उन्होंने साल 2015 में प्राप्द किया और यह इस पद पर साल 2021 तक विराजमान रहीं दुरुपदी मुर्मू का राश्पति उम्मीदवार का घुशित होना अभी तक काफी लोग दुरुपदी मुर्मू के बारे में नहीं जानते थे परन्तु हाली में 4-5 दिनों से ये काफी चर्चा में है लोग इंटरनेट पर ये सर्च कर रहे हैं कि दुरुपदी मुर्मू है कौन तो बता दें कि दुरुपदी मुर्मू जारखंट की राजयपाल रह चुकी है इसके अलावा ये एक आदिवाशी महिला है इन्हें एंडिये के द्वारा हाल ही में भारत के अगले राश्पति के उम्मीदवार के तौर बर घोशित किया गया है इस प्रकार अगर दुरुपदी मुर्मू भारत की राश्पति बनने में काम्याब हो जाती है तो ये पहली ऐसी आदिवाशी महिला होंगी जो भारत देश की राश्पति के पत को समालेंगी इसके पहले भारत तेश्च के राश्पती के पत पर महिला के तौर पर श्री प्रतिभापाटिर विराजमान हो चुकी है